मैं आडिखेस्पी माले गाओ शेहर के तमाम शेहरियान को जस्ट ये मिलाद दनुबे की बहुत बहुत मुबारक बात देता हूँ मैं अवाम से अपिल करता हूँ कि इस मुबारक दीन को बरपूर इबाब दवत करके सागी से इद मनाए मुलिष्टा मैनों में करोणा बिमारी ने सारे दुनिया को अपने चपट में लिया था उस बिमारी ने अपने शेहर में भी कहरड आया है इस दोरां दुख की बात ये है कि हमने अपनों को खोया है शेहर के बड़े बड़े नामोर और उल्माओं को खोया है इसलिए इस बिमारी से बचाव के लिए आज भी एतियाती कदम उठाई जा रहे है इससे मद्दे नजर रियासी हुकुमत ने त्योहारों को शर्थ से मनाने की पूर्जोर अपिल किया गुलिष्ता महिनों में जितने भी त्योहार आये हर समाज ने इन त्योहारों को साधगी के साथ मना कर प्रशासन को मदद किया इस साल जर्ष्ण इदिये मिलाद नुभी के मोके पर हमने आल इंडिया सुनी जमितुल उल्मा के उल्माओं से अपिल किया उन्होंने हमारी बात को माना है इसलिए शहर के अला मती जुलुश निकालेगा जिसमें सिर्फ दस उल्माओं इक्राम होंगे इसमें कोई भी शहरियां शामिलना होने की अपिल करता हूँ दूआ का प्रोग्राम आन्लाइन दिखाए जाएगा आने वाले साल हम जशन इद ये मिलाद नुभी पुरे जोज के साथ मनाएंगे फिर से आप सभी को इद की बहुत बहुत मुबारत बात देता हूँ